Hello friends, welcome back to my channel. उम्मीद है आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया। आज के इस वीडियो में हम लेवल टू, थ्री और फाइव के कुछ भोपाल जोन के कैंडिडेट के स्कोर देखेंगे, जिसमें general, EWS, SC, ST, OBC सारे स्टूडेंट के नंबर होंगे और मैंने उन्हीं के मार्क्स कंसीडर करे हैं जो पिछले पाँच छः सालों से तैयारी कर रहे हैं या फिर ऑलरेडी किसी जॉब में हैं या अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हैं, उसके साथ साथ प्रिपरेशन भी कर रहे हैं ताकि वो रेलवे का हिस्सा बन सकें। तो आपको इन नंबर को देखने के बाद एक आइडिया तो ज़रूर मिलेगा कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि जितने भी बच्चों के नंबर हैं वो बिल्कुल श्योर सही नंबर है, मैंने कोई फेक आंकड़े नहीं लिए हैं, तो उनको देखने के बाद आपको डीमोटिवेट नहीं होना है, बिल्कुल मैं आपको सही जानकारी देना देने वाला हूं। और मेरा नाम है अनिल सिंह राजपूत, मैं सागर मध्य प्रदेश का रहने वाला हूं। पिछले आठ साल से कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूं। मैं इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, रीजनिंग अपने यूट्यूब चैनल पर शुरू करूंगा। फिलहाल मेरे यूट्यूब चैनल पर मैथ्स का कंटेंट है और मैं डेढ़ सौ वीडियो के करीब अपलोड कर चुका हूं, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर मेरा कंटेंट चेक कर सकते हैं। उसके बाद फर्दर आप मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैंने क्या बोला, अब मैं कैंडिडेट के नाम नहीं बताऊंगा। पहला वाला कैंडिडेट जनरल का, फिर ईडब्ल्यूएस का, फिर ओबीसी का, फिर एससी का, फिर एसटी का। मान लो इस कैंडिडेट का नाम ए है, इसने जो अटेम्प्ट किया था एक सौ तेरह अटेम्प्ट था इसका, उसके लेवल फाइव में नंबर है सत्तासी पॉइंट सिक्स सिक्स। एक सौ अठारह लेवल टू में किया था तो इसमें ज़्यादा माइनस होने की वजह से चौहत्तर दशमलव छः छः आया है। एक सौ तेरह अटेम्प्ट किया था लेवल थ्री में तो अट्ठासी पॉइंट थ्री थ्री आया है। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की बात करें तो लेवल फाइव में सेवेंटी सिक्स, लेवल टू में सिक्सटी नाइन और लेवल थ्री में एट्टी वन। ये स्कोर भी अच्छा है, कंपटीशन भी दे रहा है जनरल वाले को, दोनों के ब्राइट चांस है। ओबीसी कैंडिडेट की बात करें तो इसके लेवल फाइव में sixty eight point three three, level two में थोड़ा कम है फिफ्टी फोर पॉइंट थ्री थ्री और लेवल थ्री में eighty point three three. SC candidate की बात करें तो level five sixty four point six six, level two fifty two point three three, level three seventy two point three three. ST की बात करें तो लेवल फाइव में सिक्सटी, लेवल टू में सिक्सटी फाइव और ये सेवेंटी फाइव। तो ये मार्क्स केवल उन्हीं के हैं जो बेहतरीन तैयारी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हैं। अब इनको देखकर आप एक एस्टीमेट लगा सकते हो कि क्या रेंज रहने वाली है। आप जनरल कैटेगरी के हैं तो उसका भी आइडिया लगाइए, भले भी आप किसी भी जोन से हो। ये मैंने मार्क्स उन्हीं के लिए हैं जो सिंसियर स्टूडेंट है, जो अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हैं। ईडब्ल्यूएस का देख लीजिए, OBC, ST, S, SC, ST सारे के नंबर आप चेकआउट करके आप एक रेंज डिसाइड कर सकते हैं। अब यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो अपलोड हो चुके हैं, बट मैंने जेन्युइन मार्क्स आपके साथ शेयर किए हैं, तो हो सकता है आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ तो फायदा जरूर होगा, मिलेगा। और जब रिजल्ट आएगा तो आप चेकआउट कर लेना, इसी रेंज में आपको कट ऑफ मिलने वाली है। मैंने इसके पहले कट ऑफ के ऊपर वीडियो बनाया था, तो कुछ लोगों ने बोला था कि ये सब बकवास है, तो जिनको भी भाई बकवास लगे वो वीडियो को अभी छोड़ के आगे बढ़ सकता है। यूट्यूब आपको सजेस्ट करता है लेकिन ज़बरदस्ती नहीं करता कि आप वीडियो को देखें। और इस वीडियो के बनाने के पहले आप मेरे एक सौ पैंतालीस वीडियो चेक करिए, बकवास कौन करता है आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। प्योर कंटेंट मैं देता हूँ, पूरा ईमानदारी से पढ़ाता हूँ। इसके बाद अगर मैं बात करूँ ये स्कोर देखने के बाद आपको एक चीज़ तो पता चल गई होगी, जनरल की अगर हम बात करें तो जनरल अगर आप टाइपिंग post की मैं बात करूं तो 75 से लेके 80 तक के स्कोर के जो जनरल वाले कैंडिडेट होंगे उनको टाइपिंग post के लिए बुलाया जाएगा। बट टाइपिंग post के बाद डीवी में वन रेशियो वन उनको चाहिए तो दस सात आठ नंबर और भी बढ़ेंगे फाइनल मेरिट में। तो आप ये सिलेक्शन का कट ऑफ मत समझिए। अगर मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ जैसे भोपाल जोन से लेवल टू की लेवल सिक्स की अगर हम बात करें तो ईडब्ल्यूएस का गया था 57.8 और ओबीसी का गया था 61.9। तो ओबीसी को भी क्रॉस करके ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ कम जाता है, तो ये थोड़ा सा कम रहने वाला है। तो इसमें आपको 65 से लेकर 73 नंबर तक के बच्चे देखने को मिलेंगे। टाइपिंग post के लिए मैं बात कर रहा हूँ, फाइनल सिलेक्शन की बात नहीं हो रही है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का कट ऑफ भी लगभग इसी में आएगा मेरे हिसाब से, 67 टू सेवन, सिक्सटी सेवन से 72 की रेंज रहेगी यही, और ये थोड़ा सा बढ़ सकता है 75 तक मान लो, क्योंकि इस ये ओबीसी को क्रॉस कर जाता है, सॉरी ईडब्ल्यूएस को क्रॉस कर जाता है। और इसी तरीके से एससी और एसटी के स्कोर होंगे। एससी की मैं बात करूं तो एससी का हो सकता है आपका 65 टू 68 और ये हो सकता है आपका, अ, 55 टू 63। ये स्कोर आपके हो सकते हैं सारी कैटेगरी के मैंने आपके सामने मेंशन करे। अब ये अनुमानित है, आप उल्टा सीधा कमेंट करने से पहले सोच लीजिए। आप भी अगर इस वीडियो को बनाते और कोई आपसे फालतू की बकवास करता तो आप क्या, आपको कैसा फील होता। तो ये बिल्कुल जेन्युइन स्कोर मैंने आपके साथ शेयर किया है। और इस, इन सब के बावजूद, अ, मेरे यूट्यूब चैनल पे आप देखेंगे 140 प्लस 145 वीडियोस करके जेन्युइन पढ़ाई वाला कंटेंट डला हुआ है। कुछ ही वीडियो मैंने ntpc और एमपी के संविदा एग्जाम का एनालिसिस करा है, बाकी सब में पढ़ाई है, तो आप वीडियोस को जाके चेकआउट कर सकते हैं। और मैं इंग्लिश, हिंदी, रीजनिंग, मैथ्स चारों सब्जेक्ट पढ़ा लेता हूं, तो धीरे धीरे मैं अपने यूट्यूब चैनल पर वो भी चालू करूंगा। तो अगर आप इन चीज़, इन, इन सारे चीज़ों को अवेल करना चाहते हो, सारी चीज़ों का फ़ायदा उठाना चाहते हो, तो डेफिनेटली आप मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हो, जुड़ सकते हो। उम्मीद है आपको सबको समझ में आ गया होगा। दूसरी चीज़, आपको टाइपिंग के लिए 15 दिन से ज़्यादा का समय नहीं मिलना, तो अभी से लग जाइए। मैक्सिमम 15 दिन में सब कुछ हो जाएगा, एग्जाम भी हो जाएगा और फाइनल आपकी टाइपिंग भी हो जाएगी, तो आप जुड़ जाइए। और ये इन्फॉर्मेशन केवल आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन थी, आपका केवल इसलिए मैंने शेयर करी ताकि आप अपनी एक रेंज डिसाइड कर सकें और डिस्ट्रैक्ट ना हो, है ना। आपको फोकस्ड होकर तैयारी करनी है। और इस रेंज में जो नहीं आ पा रहा, जिसका नहीं हो पा हो रहा है, तो उसको डीमोटिव-, डीमोटिवेट नहीं होना है। आपको डेफिनेटली और भी मौके मिलेंगे आगे, तो आप उसको, उस मौके का फ़ायदा उठाकर लाइफ में कुछ अच्छा कर सकते हैं। तो डीमोटिवेट मत होइए। एक टाइम अगर आप भूखे भी रहें तो चलेगा, लेकिन अंडर कॉन्फिडेंट मत रहिए। कॉन्फिडेंस आपका हमेशा हाई होना चाहिए, पॉजिटिव सोच रखनी है, नेगेटिव कभी नहीं होना है। समझ रहे हो, नेगेटिव कभी नहीं होना है, क्योंकि मुझे ऐसे कैंडिडेट भी मिले थे जो ऑलरेडी जॉब में होने के बावजूद भी अपनी पुरानी नौकरी से परेशान थे, वो इस नौकरी में आने, आना चाहते थे, तो उनको इसका सिस्टम अभी नहीं पता ना, तो वो तो आप समझ सकते हो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो बढ़िया लगा है तो दूसरे लोगों तक शेयर करिए। Do like, comment, share and subscribe. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।